नमस्कार, आज आप सभी के लिए लेकर आए हैं अंकुरित मूंग और मूंगफली दाने से बनी हुई कचौरियाँ। तो यहाँ पर देख रहे हैं जिसे हमने भिगो करके मूंग और मूंगफली दाने को भिगो देंगे, कपड़े में बाँध कर रख दें या डिब्बे में बाँध कर रखें तो अंकुरित हो जाएँगे। अब पैन में ऑयल गरम करके राई, जीरा, सफ़ेद तिल, टमाटर, प्याज, लहसुन, लाल हरी मिर्च डालकर सॉफ्ट होने तक भूनेंगे, ठंडा करेंगे, डालेंगे काली मिर्च, सफ़ेद नमक और ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारी चटनी तैयार हो जाती है। अब आप इसमें देख रहे हैं अंकुरित मूंग और मूंगफली दाने में कटा टमाटर, प्याज, हरी मिर्च डालकर हम इसे थोड़ा पानी डालकर ग्राइंड कर लेंगे। तो ग्राइंड कर लिया है। अब डाल देंगे उबले ठंडे मैश किए हुए आलू, डाले अजवाइन, हल्दी, चिली फ्लेक्स, सफ़ेद तिल, नमक, हींग। और अब डाल देंगे गेहूँ का आटा एक कटोरी, मक्के का आटा दो कटोरी और अच्छे से मिला लेंगे। अब डाल देंगे इसमें मोयन और फिर से एक बार हमें इसे मिला लेना है। मिलाने के बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका हमें टाइट डो तैयार कर लेना है, क्योंकि इससे हम कचौरियाँ बना रहे हैं तो हमें टाइट डो चाहिए। अब आटे को ऑयल लगा कर रख देंगे दस मिनट के लिए। इसे छोटी छोटी लोइयाँ तोड़ लेंगे और सूखा आटा लगा करके यहाँ हमें कचौरियाँ बेल लेनी है। कढ़ाई में ऑयल गरम कर लेना है मीडियम फ्लेम पर। इसे हमें उलट पलट कर सेक लेना है। तो तैयार है यहाँ पर अंकुरित मूंग और मूंगफली दाने से बनी हुई स्वादिष्ट कचौरियाँ, साथ में हेल्दी हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और।